आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है हमको, what is the radius of the circle. आपको क्या गिवन है, एक सर्कल की इक्वेशन गिवन है। जो सर्कल की इक्वेशन गिवन है आपको इसके लिए क्या बताना है, रेडियस बताना है सर्कल के लिए क्या हो जाएगी, ठीक है। और आपको चार ऑप्शन गिवन है। देखो मुझे पता है जो सर्कल की इक्वेशन होती है मेरी जनरल फॉर्म में वो होती है x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equal to R square. तो ये होती है मेरी अपनी सिंपल सर्कल की इक्वेशन अपनी, ठीक है। और यहाँ पर अपना एच कॉमा के जो होता है ना वो क्या होता है, सेंटर होता है अपना सर्कल का, और जो आर होता है वो क्या होती है, radius of circle. R denote करती है रेडियस। तो मुझे जो ये क्वेश्चन है ना उसको इस फॉर्मेट में लेके आना है। अगर मैं इस क्वेश्चन को इस फॉर्मेट में ले आया तो मैं कंपेयर कर लूंगा ऐसे आर स्क्वायर को, यानी रेडियस निकाल लूंगा ऐसे अपनी में, और देख लेंगे कौन सा ऑप्शन करेक्ट है अपना, ठीक है। तो ये करना है हमको। अब देखो ये क्वेश्चन लिख लेते हैं अपनी, four x square plus four y square minus twenty x plus twelve y minus fifteen equal to zero. तो ये आपको सर्कल की इक्वेशन गिवन है। अगर मैं पूरी क्वेश्चन को फोर से डिवाइड कर दूं तो क्या वैल्यू मिलेगी, x square plus y square. Four से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर मिलेगा फाइव एक्स, यहाँ पर क्या मिलेगा थ्री वाई, और यहाँ पर फोर से डिवाइड करेंगे fifteen by four equal to zero. Basically मैंने पूरी क्वेश्चन को फोर से डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पर दो होल स्क्वायर बनाने हैं मुझे अपने, एक एक्स माइनस एच के टर्म में और एक वाई माइनस के के टर्म में होल स्क्वायर बनाने हैं। तो देखो होल स्क्वायर बनाने के लिए एक तो एक्स स्क्वायर है मेरे पास और एक टू ए बी वाली टर्म है, इसी तरह से वाई स्क्वायर है और थ्री टू ए बी वाली टर्म है मेरी यहाँ पर वाई के टर्म में, ठीक है। तो इनको यूज़ करना है मुझे यहाँ से अपना। देखो होल स्क्वायर बनाने हैं मुझे, तो एक तो एक्स स्क्वायर है मेरे पास और एक माइनस का फाइव एक्स है। अब मैं इसमें क्या ऐड और सब्ट्रैक्ट करूँ सच दैट मेरा होल स्क्वायर बन जाएगा मेरा। देखो ये मेरा क्या है, ए स्क्वायर के टर्म में, ये टू ए बी के टर्म में है, A square minus two A B, तो यहाँ पर प्लस बी स्क्वायर मुझे ऐड करना पड़ेगा। तो अगर मैं इसमें प्लस फाइव बाई टू का होल स्क्वायर ऐड कर दूँ and minus five by two का होल स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर दूँ, यानी ऐड भी करूँ सब्ट्रैक्ट भी करूँ बैलेंस करने के लिए यहाँ पर, सच दैट कि मेरा होल स्क्वायर बन जाएगा A square plus B square minus का टू ए बी, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा मेरे यहाँ पर, ठीक है। अब इसी तरह से इसी यहाँ पर क्या करेंगे, प्लस में वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर वाली टर्म एंड प्लस में थ्री वाई। अब देखो ए स्क्वायर भी है और टू ए बी भी है, अब बी स्क्वायर ढूंढना है मुझे यहाँ पर, तो प्लस अगर मैं थ्री बाई टू को add whole three, three by two का होल स्क्वायर ऐड कर दूँ और माइनस कर दूँ थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा A square plus B square plus two A B यहाँ पर, ठीक है। बेसिकली मेरे पास ए स्क्वायर था और टू ए बी था, मुझे बी स्क्वायर ढूंढना था मेरे को, तो थ्री बाई टू जैसे कि हम ढूंढ लिया, क्योंकि यहाँ पर टू ए बी है ना, तो टू से टू कैंसिल होकर थ्री वाई बच जाएगा मेरे पास यहाँ पर, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर फाइव बाई टू है ना, तो टू से टू कैंसिल होकर माइनस फाइव एक्स बचेगा मेरे पास यहाँ पर। तो जो मैंने ऐड करा वो सब्ट्रैक्ट भी कर रहा हूँ बैलेंस करने के लिए, और लास्ट में minus fifteen by four equal to zero, ये क्वेश्चन मेरी है वैसे बन गई। अब अब देखो इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब ये तो बन गया a square plus b square minus two a b, यानी x minus five by two का होल स्क्वायर यहाँ से ये बन गया, प्लस यहाँ से a square plus b square plus two a b, तो यहाँ से बन गया y plus three by two का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर टर्म कौन कौन सी बची, एक माइनस वाली, एक माइनस वाली और एक माइनस वाली। देखो फाइव बाई टू का होल स्क्वायर करूंगा तो ट्वेंटी फाइव बाई फोर आएगा माइनस में, यहाँ पर कितना आएगा नाइन बाई फोर आएगा माइनस में, और यहाँ पर आएगा माइनस में फिफ्टीन बाई फोर। बस ये टर्म्स बची मेरी, बाकी क्या होगी मेरे, देखो होल स्क्वायर बन गए दो मेरे। अब इसको लिख लेता हूँ मैं x minus five by two का whole square plus y plus three by two का होल स्क्वायर। अब सबको इधर ले जाएंगे नेगेटिव वाली टर्म को, और एलसीएम देखो तीनों के डिनोमिनेटर फोर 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 है तो एलसीएम भी फोर ही आएगा अपना। ऊपर क्या वैल्यू आएगी अपनी, देखो ऐसे ट्वेंटी फाइव प्लस, देखो ट्वेंटी फाइव प्लस फिफ्टीन कितना होता है forty, forty plus nine forty nine, तो यहाँ पर आएगा फोर्टी नाइन बाई फोर। अब फोर्टी नाइन बाई फोर है, पर इक्वेशन में क्या था हमारे पास, आर स्क्वायर था, तो बेसिकली मुझे क्या पता लग गया अपना ऐसे आर स्क्वायर के टर्म में लिखना पड़ेगा। तो फोर्टी नाइन बाई फोर को मैं क्या लिख सकता हूँ, फोर्टी नाइन बाई फोर को लिख सकता हूँ सेवन बाई टू का होल स्क्वायर में ऐसे में, ठीक है। तो आर स्क्वायर ये हो जाएगा मेरा, तो कंपेयर कर लेंगे तो रेडियस क्या आ जाएगी अपनी सेवन बाई टू आ जाएगी, विच इज थ्री पॉइंट फाइव। तो जो क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा ना, रेडियस हो जाएगी अपनी थ्री पॉइंट फाइव। देखो थ्री पॉइंट फाइव यूनिट्स, ठीक है, अपनी इसकी थ्री पॉइंट फाइव यूनिट्स आ गई अपनी रेडियस ऑफ सर्कल अपनी। ये निकालना था हमको रेडियस, आंसर क्या आएगा option number four. So this is the final answer, okay, option number four. Thank you friends.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।